नमस्कार दोस्तों, हमारे यूटूब चनल में आप सबी का स्वागत है दोस्तों, बवासीर के समस्या आज के समय में बहुत आम बन चुकी है गलत खान पान और मिलावटी खाद्य पतार्तों के सेवन से पेट में कई तरह के विकार उत्पन हो जाते हैं जिसकी वज़ा से कई विमारिया हमारे शरीर को घेल लेती हैं जिन में से एक आम विमारी है बवासीर बवासीर होने पर रोगी बहुत अत्यधिक परिशानी और दर्द का सामना करता है और आज की इस खास वीडियो में हम आपको एक ऐसा नुस्खा बताने जा रही हैं जिससे पुराने से पुरानी बवासीर जड़ से खत्म हो जाएगी आप सबी जानते हैं कि बवासीर को मुख्य दो तरह से मना जाता है एक अंद्रूनी बवासीर जिसमें खोन नहीं आता और दूसरी भारी बवासीर जिसमें खोन ही खोन आता है और दर्द भी होता है दोस्तों अब हम आपको बताएंगे वह खास नुस्खा दोस्तों इसनुस्के को बनाने के लिए आपको मुख्य सामगईयों की आवश्रता पढ़ेगी जिसमें से 200 ग्राम गाय के दूद की नारियल की जटा और 10 ग्राम लहसून 50 ग्राम सरसो का तेल सबसे पहले आप 50 ग्राम सरसो के तेल को एक शीशी में भल ले और उसमें 10 ग्राम लहसून काट कर डाल दे की जटा को जलाकर उसका भस्म मना लेना है और इसे भी एक अलग शीशी में भरकर रख लेना है और सुभा सौच करने के बाद लहसून और तेल का तेल यानि की सरसो का तेल का जो आपने बनाया था उसे रूई में लगा कर अपने मस्तो पर लगा लेना है उसके बाद 200 ग्राम गाय के दही में दो चम्मच नारियल भस्म मिला कर उसका सेवन करना है आप चाहे तो गाय के दूद का इस्तमाल भी कर सकते हैं या फिर धाही का इस्तमाल भी कर सकते हैं और दोस्तों इसके बाद आपको पूरे दिन कुछ नहीं खाना है मात्र एक दिन करने से आपका कैसा भी ववासीर हो आपको बहुत रहात मिलेगे और जल्द ही आपके ववासीर गायब हो जाएगे दोस्तों अगर आपको हमारी एक खास जानकारी अच्छी लगी हो